हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि police inspector kaise bante hai. तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, हमारे देश की सुरक्षा व्यवस्था में police विभाग की बहुत ही बड़ी भूमिका होती है। इस विभाग का संचालन राज्य सरकार द्वारा होता है और इस विभाग में अनेक महत्वपूर्ण पद भी होते हैं, जिनमें से एक पद होता है police inspector का। इस पद पर महिला और पुरुष दोनों लोग आवेदन कर सकते हैं। ये एक नॉन गेजेटेड पोस्ट है। तो आज हम इसी के बारे में बात करते हैं कि police inspector kaise बन सकते हैं। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताइए कि आप police inspector बनना चाहते हैं या नहीं। दोस्तों, सबसे पहले हम थोड़ा जान लेते हैं कि police inspector होता कौन है। तो दोस्तों, police inspector अपने क्षेत्र में सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखने के लिए जिम्मेदार होता है। ये अपराधियों को अपराध करने से रोकता है और दोषी लोगों को गिरफ्तार करके न्यायालय में यानी कि कोर्ट में उपस्थित करता है। ये किसी आपराधिक घटना के घटने पर उसकी जांच भी करता है। अगर जांच में कोई व्यक्ति दोषी पाया जाता है तो उसको न्यायालय में पेश कर देता है, जहां पर दोष सिद्ध होने के बाद अदालत के द्वारा उसको सजा सुनाई जाती है। इस तरह से अपराध को नियंत्रण करने का मुख्य काम police inspector का होता है। और अब हम बात करते हैं कि police inspector के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए अगर आप बनना चाहते हैं तो। दोस्तों, इसके लिए आपको स्नातक की परीक्षा में पास होना जरूरी है और आपकी एज 21 वर्ष से लेकर 30 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। तो यही योग्यता है जो कि होनी चाहिए अगर आप police inspector बनना चाहते हैं तो। उसके बाद police विभाग की अगर हम बात करें तो दोस्तों, इसमें दो तरह के विभाग होते हैं। पहला विभाग है रैंक्स ऑफ गेजेटेड ऑफिसर और दूसरा ranks of non gazetted officer का। दोस्तों, अब बात करते हैं कि नॉन गेजेटेड ऑफिसर कौन कौन होते हैं। तो दोस्तों, नॉन गेजेटेड ऑफिसर में inspector हो सकते हैं, सब inspector हो सकते हैं, असिस्टेंट सब inspector भी होते हैं, हेड कांस्टेबल भी हो सकते हैं और सीनियर कांस्टेबल भी इसके अंदर आ जाते हैं। और अब हम जानते हैं कि police inspector बनने के लिए क्या मानक होते हैं, यानी कि क्या क्या मानक जरूरी है। तो पुरुष में सामान्य वर्ग के लिए लंबाई 172 सेंटीमीटर निर्धारित की गई है और आरक्षणित श्रेणी के लिए यह लंबाई 169 सेमी तय की गई है। और सामान्य वर्ग के लिए सीना बिना फुलाए 83 सेंटीमीटर और फुलाकर 87 सेंटीमीटर निर्धारित किया गया है। और आरक्षित श्रेणी के लिए 81 मीटर यानी कि 81 सेंटीमीटर बिना फुलाए और 85 सेंटीमीटर फुलाकर निर्धारित की गई है छाती। वहीं महिलाओं में सामान्य वर्ग के लिए लंबाई 160 सेंटीमीटर और आरक्षित श्रेणी के लिए लंबाई 157 सेंटीमीटर निर्धारित की गई है।
अब बात करते हैं शारीरिक परीक्षा की, जो कि इसके अंदर आती है। दोस्तों ये परीक्षा 15 अंकों की होती है, जिसमें पुरुष को 25 मिनट में 5 किलोमीटर की दौड़ लगानी होती है और महिलाओं को 15 मिनट में 2.5 किलोमीटर की दौड़ लगानी होती है। तो ये होती है शारीरिक परीक्षा। और उसके बाद होती है लिखित परीक्षा। तो इस परीक्षा में 100 प्रश्न आपको पूछे जाते हैं और हर प्रश्न के लिए 0.60 अंक यानी कि 0.60 मार्क आपको दिए जाते हैं और गलत उत्तर देने पर 0.15 अंक की कटौती भी की जाती है। इस परीक्षा के लिए 90 मिनट का समय निर्धारित किया गया है। पास होने वाले व्यक्ति को बुलाया जाता है फिर, और अगर वो सफल हो जाते हैं तो उन्हें नियुक्ति पत्र देकर और ट्रेनिंग के लिए आगे भेज दिया जाता है। तो यही प्रोसेस होती है police inspector बनने की। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने जाना कि police inspector कैसे बनते हैं। तो वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें।